आदर्णिय दर्सक ब्रेंद नमस्कार समाजमा रहेका बिकृती विसंगतीमा सुख्सम चिर्फार प्रस्ताचार बिरुद्ध चोठिलु प्रहार रा ब्याप्त रहेको कुशाशनलाई चिर्दै सुशाशन स्तापना का निम्ती हमरो अवियान जारी छा समाज मा ब्याप्त बिक्रित पक्षको फरक फरक कोण बाट सुख्सम बिसलेशन गर दे आबसेक पहल कदमी का निम्ती शम्मन्दित निकायलाई खबरदा गर्चोवामी मिसन्योज मारफत शुरुगरों आजका स्रिंखला को मुख्य मुख्य बिसे बाट शड़क बिस्तार शुरुवात बिचैमा रोकियो मुख्याको कि चलो जने बिबाद बलजी परितकास को नाम आफ नहीं स्वार्थता एट उड़ा सड़क बिस्तार लेख पाउज निरन्था जान्ती लोकपत को उस्तै कंत बिजो ताठी बर्स बित्तापनी अजेई भायना उपई शुरुहुंच काम धेरे ठाउमा पाउदैन पूर्णता विकास निर्मान मा बहाना बाजी नगरों आबता दर्सक ब्रेंध बिकास निर्मान ले धेरे ठाउमा पूर्णता पाउदैन नसकेको रा सरकारी निकाय को कमी कमजोरी का बिषे विला बखत मा शार्बजने कुने गरचन बिकास निर्मान को काम समय मा हुना नसक्नमा सरकारी निकाय ठेकेदार रा कहीं कतै सोई छेत्र का जनता पनी मुख्य दोशी उन्छन सरकार ले एटोणामा पनी सडक सांगुरो भाय को भंदई फरा किलो पारने काम को थालनी केई समयागी गरे सोकारे को सुर्वात संगै सडक खंडमा परने दाया बाया 25-25 मिटर भित्र परने सरकारी सम्रचना बतकाईयो तरा सरकारी सम्रचना बतकाईये पनी अन्य स्तानिये को घर अरू बतकाऊन खोजदा त्यहां अबरोध भाय को थियो कारण एउटेई छा सरकारी निकाय सरकारले सडक बिस्तार गर्न लागे को छेत्रमा पहेका घर जगा को मुआबजा दीशक को दावी गरे रेको छा पनी अरको तिरा घर धनी अरू आफु अरले मुआबजा नलिये को दावी गरे रेका छन के इस तै जुहारी का कारण विकास को काम मा अबरोध उत्पर्न भाय को होता सडक बिस्तार शुरुवात दिचैमा रोकियो मुआबजा को कि चलो जने विबाद बल जी सब्सक्राइब सरकारले देशफर सडक बिस्तार को अभियान लाई ति ब्रता दिदे आये कोशा सरकार को सडक बिस्तार योजना संगे हेटोडामा सडक बिस्तार कारे सुरुवभाय को एक महीना भाये कोशा तर बिस्तार कारेले नियमित गतिलीन अज्जै सकीर आये कोशाईन एटोडा सड़क खंडको दाया बाया 25-25 मीठेर फित्र पर्ने सरकारी सम्रशना फतकाय पछी डिबीजन सड़क कारेलेले एटोडाको राप्ती रोड बात नीजी घर जहरा हरू फतकावन सुरू कर्यों तर त्याहां का बेवसाई र घर धनिहरू आंदोलित फई पछी सड़ सड़क बिस्तार कार्य बिथोलिये को छा गत माग चार गते बिथोलिये को सड़क बिस्तार कारेले अज्जु सम्म पनी गते लिन नव सकता आम हेटोडा बासी मा अन्योलता सिर्जना फई को छा मक्वानफुर का राजनेतिक दलका निता देखी साम्चत सम्मले बिना मुँ आबजा घर भत्काउन पाइदे न भंदे मंत्रा लाई देखी प्रदान मंत्री सम्मलाई फेटे तर कुने ठोस निसकर सभने निसकिये न नेपाल को अईले को अबस्तामा आर्थिक अबस्ता सामाजीक अबस्ता रहिए नेपाल को जी डीपी तिन्टे कुराला एर्नी भंदे नेपाल सरकार संग, नेपाल की जन्ता संग रज बजार मा भायको पैसा लए फिरी सहर बदकार तेही सहर बनावना को नेमती जुन पैसा आकरसी तुद्ज तेले देश को रोजगारी मा पेनी विकास गर देना यहां मेले एती देरे सम्रचना न भदकाउना को निमती फिरी मुयाबजा न लिएको अबस्तामा यहाडा बिकल्पको मार्गा देएको शाँ नगर कस्तो बनावनी बनने दोश्र कुरा हो नगर को लागी नगर को मापधन्दमा सहर लाई 15 मीटर मा बनायरा एक मीटर सेट बै जिल्ला बिकास न अगर पालिका को पार्टनर्सीप रहे हो दिवीजन सडक कारेलेले माग पास गते देखी 15 दिन को समय संगे निवेदन दिन सक्ने समय दियो युबीज मा थुप्रे निवेदन हरु परे अदालत मा रिटने दायर भयो रिटूपर उच्च अदालत ले सडक विस्तार काम रोखन नपने भनी नर्नाय करेको थियो सर्बोच मा परेको साजना को रिटूपर फागुन दुई गते सम्मा नफतकाउन का लागी सर्बोच को आदेश सम्मा आयो एसे बीट मा मध्यामांचल छेत्रे प्रसासक बिनोत केसिको सरुआले पनी सडक विस्तार मा राजनीती बंदै सामाजेक संजाल लगायत चिया चौटारी मा बिभिन्ड टिका टिपनी हरू उन थाले कोश विभाद को रूप चरम उतकर्षमा पुगे संगई सडक विस्तार को कारिय अलपत्र परे कोश सडक विभाग आफनु शित्र दिकार भित्रको जगा भायकाले सडक विस्तार गर्ण पाउनू करश भनिरैको श एर सडक शित्र भित्र पर्णे घरदनी हरू उचित मुआब जा पाउनू पर्णे माग गरी रहेका शन यही बिवात को विजमा सरक्षित्र लथालिंग वस्तामा पहाय कोशा। विकास को काम मा जरताले सिर्खारलाई सयोग गरने अनी आपना देश का नागरीत विस्ताफित नहुने बातावरन सिर्जना गरनो राज्य को दाइत्तो पनी हो। तेसेले ततकाल समस्या को समावान गरने तरफ सम्मंदित सबैले सोसनु परने भय कोशा। विनवने विकास को नाम मा ए रस्ते अवरोज साथे समाधान मा पहल कदमी कहीं कतईबात नहुने हो भने इसले धेरे दुरगामी असर करना सक्षा। एस तरफ सोचिती ने कसले। आएको बाडी पस्चा, हेटोणा नगर को विकास भय को पाइन छा। विक्रम सम्मद 2003 साल मा नहीं, आठ गेज को 12 मिटर सडक हेटोणा छेत्रमा बने को पाइन छा। सडक अएन 2021 अनुरूप, 25-25 मिटर सडक विस्तार गरने सरकारी निती अनुरूप, हेटोणा मा सडक विस्तार गरना लागियेको हो। यहांका घरधनी रा सरकार बीच को बाद प्रतिबाद पनी एनी रा अलजियेको देखीन छा। 2021 साल मा बने को सडक अएन अनुशार, सो छेत्रमा बसने स्तानी अलाई मुआबजा दी सक्यो। तरा सरकार ले पनी तेसको एथेस्ट तत्यांक राखेना मने मालपोतले सडक आसपास परने 25 मिटर छेत्र चुट्यार गरनूपरने जग्गा को कारवार गरी दियेना। सो समय पसार धेरे जग्गा दनी फेरिये। अईले सरकार ले सडक विश्तार गरन लागे पची मात्र हेटोडा सडक खंडमा घर धनी लाई था भयोकी घर त सडक छेत्रमा परदू रहे छा। सरकारी कार्याले अरू भतकाउदा मौन बसे का स्तानिय अफने घर परन लागे पची बने आंदोलीत बयका छन। कसरी संब्धन होलाता हेटोडा सडक खंडका घर धनी कु माग अनि के पावलांत सडक विश्तार कारे ले निरंतरता। कास को नाम आफ नहीं स्वार्थता हेटोडा सडक विश्तार ले पावस निरंतरता। जुन्सुके कामले जब सुरुवाती पावस तब तेसले निरंतरता संगाई पूर्णता पने पावनाई परसा। तरह हेटोडा सडक खंड अंतरगत हेटोडा बजार श्यत्रमा गर्न लागियेकु सडक विश्तार कारे भने केही सरकारी भवन हरू भदकावने बाहेक अन्यकुने काम हुना सकेको छाईना। डिविजन सडक कारेलाय हैं है चोड़ाले सडक बिष्तार ले निरन्थरता पाऊने बताही रहे पने सडक फरा किलो पारने काम अगी बढ़ावना भने सकी रहेको छाईना बदकाउने काम एक मैना अगी देखी सुरू भाईसके पसी पनी आजसम्म काम लाई निरंतर्ता तीन न सकनुले उँ आफनो काम बाट पसी हटना खोजेको अथबा सोजो अर्थमा घर बदकाउना डरायको होकी भने ब्रस्ना सबैमा उबजियेको छा येदी सड़क छेत्रको जग्गा सरकारको हो भने सड़क विभाग कीन बिष्थार कारे गर्न डरायी रहेको छ लेपनी गंबीर आसंग का जन मा आएको छ एकातीर डिविजन सड़क कारेलाए हेटो वडा सड़क छेत्रको जग्गा आफनो भायको दाबी गरदे मुआपजा रकम पहिलेने सरकारले भुक्तान गरी सकेको बताऊंदे आयको छबने, इस्थानी बासीले आफोहरले कुने मुआपजा नपायको बताई रहे काछन। येस्तो रस्चा कसीले विकासमाने अब्रोध गरना मिल्लाता। आदेश पुने आमेरी कुरी राच, विकासमाने आखोचों तेवर आदेश को छलफाल बुली बागा उन्याले, शरच बड़ परसी समखे आई सब्सक्राइब्स गोर बनाया है। उन्हे भानने परनी ये लगत कट्टा गड़ेवे ये लालपूर जाते हैंगे तभी लगत कट्टा बहों हो। ये लालपूर जाते हैंगे तभीको जोमिन को जोमिनको ये मवजा लिनूस और इहां देकि darauf गहर बनाने पतावीर ही पाईंजना। यह सड़क ब्याक को जोमीन हो पने कई भणे ना भणे ना भणे नुक्षा पास गढ़ दियो घर बनाये भॉसे अब आहले बांचो घर तोड नी तोड़े रिले जाओं आवा हमी कहा तोड़े रिले जानी हमी कोईले पानी भाने चाहनी जामी घर बना हुच्छु तोड़े अगर हमी जानी बाई ए गणित हासाम कोई चाहे ना है अब माने सारकार भनी डागाँ चाहे हमी मोज लिए सक्यों हमी मोज लिए ना है मौज़ लियेगे चाँ जो एस्पी ओपिस चाँ, एस्पी ओपिस देखी ले रे भरत्पुर्च साम्मा मौज़ दियो, येता कर्रा कुल बढ़ाने पोर्च भाने रे त्या बढ़ा रोता बढ़ा दुई तीन घर को दियो और कोसे ले बढ़ी मौज़ पाया चाहिए ना अगर हमी मौज़ लिये चू भाने, सरकरले देखाओस जे बढ़ाने ये चाँ लिये चाँ, ये लिये चाँ, केई हमरे निशा प्रमान, उसको भा साबुद प्रमान ते केई हो ला ना ये सरी सडक विस्तार को काम अगी बढ़ारा, बीचम दोधार को इस्तिती स्रेजना हुदा, घरधानी ब्यवसाई लगायात संपुर्ण लाए अफठ्यारो भाहिरा है कोछा कहिले भदकीने, कहिले नभदकनिये, कहिले 15 मिटर ता कहिले 25 मिटर जस्ता कुरा हरूले, जन हैचोडा बासिलाई तनाव थपी रायकोछा सड़क डिविजन कारे लाएले, कुनैपनी हालत्मा भदकाउना न छोडने भने पची, रात्ती रोड का अधिकांग्स ब्यवसाई हरले राता रात आफन सामान निकाल दई, कतीले त सारे, कतीले अंचे अधालत को निर्णाय कुरेर बसे काचान तरा माग सत्र गते भौतिक पुर्भादार तथा यातायात मंत्रालाईमा भायको सर्वपत्षिय बैचकले, ततकाल का लागी सड़क बिस्तार कारे भोकियेको जानकारी देको थियो तेसपसी मकवानपूर उद्योग बानिजे संगले फने बेवसाई हरले आतंकित नहुना रा नडराई आफन ठाउमा ब्यापार गरना सल्लाहा देको सा सड़क बिस्तार सहर बाहर बाच लगे, हेटोडा सहर बसने जशको बिकल्प सोरुक बाईपास लाई लिनुपर ने मध्यमांचल उद्योग बानिजे संगले बताई रायको सा बाटो तैयार गरें, तो बिकल्प को बाटो मा नीजी छेत्र को लगानी रहे, राजे को उपकरन अरु प्राफ्त बाईवर, हमले तियो अनुमती प्राफ्त बाईवर, हमले यवड़ा 10-10 किलीमेटर को हेटोडा बजार न भथकाउन न को निम दिये, तो मुईबजा न ल बाटो गरे को थियो, तरह मुईबजा नदी भथकाउन न पाईने भन्दै केही घरधनी र वेवसाईले प्रतिकार गर्ण थाले पसे भथकाउने कारे इस्थगित भाय को थियो, हेटोडा को सड़क बिस्तार को विश्यमा छलफल मा भूतिक योजना तथा निर्मान मंत्र रमेश लेखकले मंत्रालाईले देशाई भरी सड़क बिस्तार का क्रबम दिखे का समस्या समाधान गर्नका लागी कारे दल गठन गरे को बताउं दै कही दिन भित्रै कारे दल हेटोडा पठाउने बताय का थियो, कारे दले दिने प्रतिवेदन अध्येन पसी पुना जिल् उनको प्रतिवद्द दा थियो मतेमांचल छेत्य प्रसासन कारेलाई हेचवडा को प्रमुख को रुपमा न्यूगत गरियेको छा उता बिनोत केसीले आफनो सरुआले सड़क बिस्तार को काम न रोकीने बताय का चन आफनो सरुआले सड़क विस्तार रोकिन चा बनने हला निरर्थक रहय को बताऊं दै सड़क विस्तार ले निरंतर ता पाऊने दावी गरे आफनो सरुआले सड़क विस्तार ले निर्थक रहय को बताऊं चान हनुने पुलाइक मात्रे न भाएर देशपारी के लागी शड़क मापधन्ड हो तछे आफमसेट करी यह को अधिकार छेथ्र यह जगासा चाहिं接़ net शब खार्व शटू पटाऊν चाहिए यो क्रम और ये टोणा में शुरूग अपर येजरा बाख आप आप दैकार है यो कारिक्रमें यो इन पतार आप्टा आपने ये लोग ये उसार बिदाहर था आपके ब्दाच द क्रिकुन चीनले पतार और आपकी भीवय हो अभाहई पीवय ये लिए खोले चेनले बातार अगाड़ी बड़्चार भुदा, मुअबजा नपाया का घरधनी भाए सोही अनुरूप मुअबजा दिनुपर निर्कियूल गरेरा काम अगी बढ़ाउनुपर छा वहीना भने तेसको बिकल्प चाड़ो भन्दा चाड़ो खोजना आवसेक छा एसरी कईले भदकाउने, कईले नभदकाउने रभदकाउना डरायार रुख काटना थालनू भदकाई सकेको ठाउमा सफा गरे जस्तो मात्र गरनू जस्ता कारेले समस्या को समाधा नो हुने भवायकाले इस प्रती समंदित नेकाया को छिट्टे ध्यान पुगनू जरूरी देखिन छा सरकारी तैयारी अनुशार हाल 25 मिटर बिस्तार गर्दा राप्ती पुल देखि ट्राफिक चोक रह सामरी पुल देखि करा पुल सम्मा सडक विस्तार गरिने छा एसो बहेका सो छेत्र का 25 से व्यापारी विस्तापी धुने स्तानियको दावी छा सडक खंडमा माबदंड विपरित बनेको सम्रचना नबत काईने साते दबाब र प्रभाब को भार्मा बिकास को काम रोकीने हो भने एसले दूर गामी असर पर्ण सक्षा केई घर दनेले शरकार पछी नहटने भ्यव पाय पछी आफना सामान अरू अन्यत्रै सारी सके का पनी छन सडक डिविजन कार्याले हेटाउडाले पहिला भदकाईयेका छेत्रमा सरसफाई मात्र गरेर बशिरेयेको छा हेटाउडा सडक खंड विश्तारमा बिबिन किसिमको अबरोध छदेई छा अरको तर्फ काठवांडव हेटाउडा जोडने छोटो रा सहज मार्ग भणियेको कांती लोकपत को बर्सवाउँ देखी स्तरों नतिमा सरकारी ध्यान जान सके को छाईन थब प्रसंग जोडने छाउँ एक चिनको विश्राम पची विश्राम पची पुनस्वागत छब दर्सक ब्रींद आजको कारेक्रम मा हमिली हेटोंडा सडक खंड विस्तार मा भईको अबरोध रा कांती लोकपत को स्तरों नतिमा भईको धिला स्विस्तिका विशेमा केंदरीत भईका छों हो कहीं कताई विकास को नाम मा भिनास्त कताई अबरोध भायको सुनिन छा रपाईन छे पनी हेटोंडा मा पनी विकास को बादक को केई कारन मा दे हेटोंडा सडक खंड को विस्तार मा अबरोध रा कांती लोकपत को स्तरों नतिमा सरकारी ध्यान न जानू नहीं हो 2013 साल मा निर्वांड शुरु गरियेकु हेटाउडा काठ्मांडव जोणने कांती लोकपत अजय पूर्ण रूपमा संचालन में आयकु छाइद। विक्रम संबत 2065 साल मा शरकारले ततकालिन कांती राजपतलाई लोकमार्ग नाम दी छुट्टै योजना कारूपमा काम अगी बड़ायकु थियो। तीन अर्व 42 करोड 66 लाख बजेट अनुमान गरियेकु लोकपत 6 महिना में माल बाग सवारी गुर्ण सकने बनाईने दावी सरकारी निकायकु थियो। लोकपत निर्मान का लागी दू बर्ष बित्र निर्मान कार्य संपन्न गरने बनी ठेका दियेको भायपनी ठेकदार कमपनी ले बिविन्न बहाना बाजी गरदै अजै निर्मान संपन्न गरेको छाई। कईले बन्चत हेटोंडा काट्वान्डों को सबै भंदा छोटो दुरी भनिये को कांती लोकपत। कांती लोकपत को उस्ते कंत बिजो ताठी बर्ष बित्तापनी अजै भायणा उपन्न गरेको बिक्रम समा 2013 साल मा निर्मान सुरुभाई को सडक आजै समा पनी साज रुपले संचालान योगे छाईने भंदा सबैलाई अच्छम लागन सब्षा। तेई पनी दोजार सोर साल मैं गाडी संचालन आएको सडक नीती निर्माताको अकर मंडेता और निर्मान कारी मा चुष्तता नहुदा आजसमा पनी यो सडक मा सोज व्यातर गर्न सकीने इस्तिती सैने तुरा हो हेटोडा काटमाडू कांती लोकमार्गको तुनै पनी आईजना निर्मान संपन गर्न निस्सित अवदीर रकम छुटाई इक हुँँछ तुरा बीक्रम सम्मद 2003 साल मा निर्मार सुरू गरीईको हेटोडा काटमाडू जोडने कांती लोकपग साथी बर्षसमा प बजर्ट समेथ अनुमान गरीईको लोकपग सा मैना मैं मालबाक सवारी गुडन सकने बताई एको भायता पनी और जई कईले संथालन मा आउने हो अन्योलता कांए में छा तत कालीन राजा मैंद्र ले दोजार सुर साल मा आफोईले जीप हाकेर काटमाडू बाडा हेटोणा आईको भन्नी कुई शड़क आजस्तमा पनी सोहज डुपमा हेटोणा काटमाडू ओर दोर गर्ने सोहज मार्ग बन्न सके कुछाईन लोगपत निर्मार को लागी दोई वर्ष भित्र निर्मार कारे संपन्न गर्नी भनी ठेका पायको ठीकेदार कमपनी ले नाका बंदिर इंदन अबाब का कैरन देखंदाई काम मा धिलाई गड़ दया आईको पाइन छा कांती लोगपत सडकले मखवानपुरको गड़ी ठींगन रईपा गाविस्च प्र ललित्पुरको माल्टा गाविस्च छोयर काटमाडू तीन घंटा वित्र पुगने सिटो बाट हो कांती लोगपद संचालनमा आये ठींगन गडी र इपा गाविश्यका बासन दाले काटमान्डूर हेटूडा तीन घंटा वित्र आउट जाओत करना सक्षन नै अजय स्थाने शेत्रमा उत्पादन भाईका तरकारी फलफुल अन्न पात्र पसुचो पाईका बजार साजुने एंडें शाजटल है निश्चे था अपना आयारा योट राधानी छित्टू पूरे आये तरू साधान और सामानन खादेना सामान हरे वेववशार सामान हरे उव्लफ्ट गराउने राधानी मा वेववशार शर्काल लावववववववववववार साभावर सभेले पर लेंडर दो पर रहें, कला रहें पर दो पर रहें पर खाली और शुक भड़ा है। अनि तेस्कारानी एतावड़ा भाय चाओरासी पजासी किलो मिटर समा लगभाग 90 किलो मिटर समा को यात्रा मा चें एक के दिन मा वियाना निस्के को गाड़ी सामान लियारा बेलका ना उंधा है राधानी छिर्तियो व्यापारी बर्ग अरला पने आमस्ता आमान अरो पुर्याम दाहरी छिटा फाइदा राधा आयत गरा तेस्पड़ा जो क्वार अरो उठावड़ा सारकार ले क्यो क्वार बढ़न के फाइदा लिना सक्तियो जो स्वड़क को जगा प्राप्ति एन अगाड़ी नए मेरा आमा को नामा आई चाच अगाड़ी अगाड़ी नहीं पर नामा आतियो वंदागेरी कसरी आमरो अतिक्रमन भो अव अली सवड़क ले बंदा चाजिए वड़क शेंटर बड़क पचीश मिर्ट दायर पचीश मिर्ट बाय यो तो उल्ट सवड़क ले अतिक्रमन कर लुगा अर अमरे पटक पटक केबनी वड़ाय कतियों वने एदी तपर ले चानि आमझेखताए फेले मोरबजा को अव यो है को वाले चानि जड़क शार्मन भाय शार्मन भर ले य॥ अधिए भाजाचान वग लें ले रस मेरे चानि तपर लोनी थी सभी ने दे शार्मन कर लुगा जाल होनी जानि पछाट कार्वा होनी तर उम्रे शार्मा र राजय को सम्पूर माव्ड़न लोगपक निर्मा डौधा अईले ठिंगन बाड चुड़क मा हेतोंडा जोखिंपूर्ण कची बाटो सिचोल लाई स्थान ने ट्रोक लाई 6 घंटा लागश साथे ललितपूर का माल्टा वासिलाई काटमांड पुग्न पनी उतिने समय लागश कांती लोगपद सडक खंड को 13 किलोमिटर मक्वान्थूर जिल्लामा परश रबागी ललितपूर जिल्लामा परश तरहाई जोड़ने बैकल्पिक मार्ग का रुपमा प्रवाई खोंदे आयका दशिनकाली हेट्मडार बने पास तेंदूली राज मार्गले ठुला यात्रो बाहत्र मालवाग सवारी थेग्न नौसकने भाईकाली पनी कांती राजपद को महतू छ अईले कांती लोगपद आट मिटर चवड़ाई राएगुछा दुईलेन सडकबाड सांगरो घुमावरो पचासी किलोमिटर का दशिनकाली सिस्नेरी मार्ग 223 किलोमिटर को मुगलिंग नारणगाडर एक से अंठोन किलोमिटर को त्रिवोवन राजपद को जोखेंपोन यात्रा को बाद देता ब्रहने छाईना तीन घंटा मैं काटमंड पोगिन छा जस्ते सवारी इंदनको समेथ खपत त्रभाडामा समेथ भटने छन तर सडिक निर्माड मास्तुष्तोता नोह दार सरुकारवाला निकाय को हेल्जप शेकराई का कारण आजपणी यो सडिक को दूरा आउशता उस्तेई छा संदै समस्य मात्र होईन समादान को पनी खोजी आउसिक छा संदाई यो रत्यों भाईना भंदापनी संभावना वोकी को कांती पत निर्मार कारे लाई तीब्रता स्वास रुपले याता संचलन हुने सरत निर्मार को लागी सबाई को सक्रात्मक्मल कदेमी आउसे देखिन छा कांती लोकपत को उस्तै कंत बिजो ताठी बर्स भित्तापनी अजै भाईना उपले कांती लोकपतले मक्मानपुरको गडी, ठींगन रा इपा गाविश अनि ललित पुरको माल्टा गाविश छोयरा काठ्वांड लू तीन घंटा भित्र पुग्न सकिन छा ततकालीन राजा महेंद्राले दुएजार स्वोरा सालमा आफंईले जी भाकेर काठ्वांड उबाट हेटोंडा आयेको भनियेको यो सड़क आज सम्मपनी सहज रूपमा हेटोंडा काठ्वांडों उहर दरगरने मार्ग बन्न सकिरेको अवस्ता छाईले मुलुक मा विकास अपरियार्य छा तरा विकास पनी विविन्न ब्यक्तिको स्वार्थमा केंद्रीत उंचा बने तेसको किया अर्थर रांचर हो एटोंडा सड़क खंड को विस्तार मा भयको अवरो दोस या कांती लोकपत को निर्माण कारेले पुणता नपायको विशे किन नहोस यहां कतई न कतई केई बेक्तिको स्वार्थ जोडियेको देखीन छा यस तई सड़क विस्तार कारिय काक्ष्मंडों लगायत देशका बिविन्न भागमा पही रहेको छा तरा तोकियेको समयमा काम नभयको उदारन भने हरेक छेत्रमा देखन पायीं छा कीना हुदैना विकास को काम तोकियेको समयमा की होता खासकार शुरू हुँचा काम धेरेई ठाउमा पाउदैना पूर्णता दिकास निर्मान मा बहाना बाजी नगरों अवर्दा राजधानी काथ्फान्डूलाई नियालने होवने खाम लागदा धुलाम्ये पानी परदा हिलाम्ये सड़क मात्र हामिले देखना सक्षाँ अजई पनी राजधानी का सड़क विस्तार कारेले पूर्णता पायको छैना भने देशको बेभिन्न सहरी चेत्रमा सड़क विस्तार कारेले ब्यापक ता पायको पायन छा तरा सरकारली काम शुरुगरे पनी अबरोद धेरेश्येत्र मा भयको उधारान पनी उद्ती गयी छॅ मुलुक मा विकास भाईना वणि निती निर्माता रशत्ता सन्चालन को बागधूर समाले का हरु को दापक बिरोध हुने गर्दा छॅ तरह बिकास ले गती नलीनुमा अन्ने कारण हरुपनी देखना सकीन छा अईली पनी मुलुक मा बिकास पजेट लक्षी अनुसार खर्च हुना सकेको अबस्ता छाईना पने जहां जहां बिकास निर्मान को लागी ठेका आफवान गरियेको छा तेहां पने ठेकेदार ले बिभिन बहाना बाजे गरदाई तोकियेको समयमा काम संपन्ना ना गरेको अबस्ता छा बिक्रम सम्मद 2013 साल बाट निर्मान कारे सुरुवात गरियेको रद 2014 साल मानाई गाडी चलना सकने भयको कान्ती लोगफाथ अईले पनी सहसरुपमा संचालन मा ना आउनुले हमरो कामगरने सैली रसत्ता संचालन को बाट रोर सम्माले का हरुलाई गिज्याई रायको छा बाको अतिक्रमन कारी बासे को बने आचा इसलिए गार अमरो अपमान बाको छा आईना अमरो पनी बिकास बीरो ती ओहना हमी वुचित मुअभजा अईले चलन चलन चलती आन सा उचित मुअभजा पहुनु पर्या हमी भधकोन तयार चा तरा अमलाई सुकम बाशी पनोंत कती संहान बुचित मुचित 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 अधिन बेशाइब लेगा लेट लेटा हरे घर वाला आड़ामा जानियों अधिर घर वाले लेगार अमी बेवसाइब ठीकनियों आमी दुटी को संबंद बननेको नंगरमासी को संबंद थियो तर आज यो 25 मिटर ले आमी कती पे घर भेटीर घर धनिको बिच्चापनी योडा मत बेद लेए दियेको छा बनी कती ठावमा एक दन सुमदूर संबंद पनी गर दियेको छा तर कस्तो बनना ताँची बन्दारी तवेको यो 25 मिटर सड़क यदी नगर पाली का योदी यो सड़क बिभाक काई थियो बनी आमीला यह बसन दिने न उनुपर नी थियो यदी आमला यह बड़ दियो आज यो सब पे विस्थापित भायर का जानिता हामी आमी लाखो कुर्गीन लियरा आमीले ब्योसाय गरेको कॉण्डिशन दे येस्त तई हेटवडा सड़क हंड अंतरगा तुई हेटवडा बजार छेत्रमा सड़क विस्थार कारेले निरंतरता पावना नसक्नुमा धेरै किसिमको स्वार्था लुकेको पायें छा सरकारी निकाए रस्थानि ये बासिको आ अफने दावपेसको कारन सो छेतरमा सड़क विस्थार कारेने अलपत्र पर्नेत हुई न भणने चींतार चासो सर्वत्र हुन थालेको छा सड़क छेत्र भित्रपर ने जग्गा पहिलेनी सरकार ले आपनो स्वामित्तों मा लीज सकेको भायपने येतिका बर्षा राज्ये ले संपती कर किना लगायो भनेर इस्थानी बासी ले उठायको प्रस्ण पने कम भीर छा तेसोता राजनेतिक दाव पेच को आधार्मा रा अंदोलन को भर्मा सरकार ले गलावनों सकीनचा बनने मानसिकता इस्थानी बासी होरले राखनो पनी जायज होईना किनाकी राज्ये मा बसने हरेक नागरिकले बिकास को कुरामा राज्ये संगा हाते मालो गर्ने परछा अन्य था आमीले बिकसित समाज को परिकल्पना गर्णू बेर्था हुना जान छा घर भदकीने न भदकने राज सड़क विश्तार हुने न हुने भणने विश्यमा बेभिन्न कुराहरू निस्कीन थाले पची सबैको मुख्थुन्न डिविजन सड़कले के दिन देखी पहिले नहीं भदकायको सरकारी कारले अगाडी सरसफाई गर्यजस्तो गर्यो रह अईले रोग काटने अभियान चलाओ देचा इसले जण अण्योल्ता बढ़ायको चो रण भदकीने नवादकीने, कति भदकीने, कईली सम्म भदकीने बेभिन्न कुराहरू उपजी एकाछन इस थानिये बासी मा आफनो घर भतकीने या नभतकीने बतकीये मा कती भतकीने र सड़क मिस्तार कारेले निरंतर्ता पाउने की नपाउने भनने अन्योलता बड़ेकुछ इसता विकास को नाम मा देखियेको बाधा उधारन मात्र हो इसते समस्या मुलुक को बेभिनन भाग माच्वा इसता समस्यालाई हल गर देखियेक बिकासलाई निरंतर्तार चाड़ो गतीमा सवंचालन गर्नको निम्ती सबैकुछ सकारात्मक पहलकादमी आवसेक छा शुरू हुन्चा काम धेरे ठाउमा पाउंदैन पूर्णता विकास निर्माण मा बहाना बाजी नगरों आवसेक तरकर तथ्य जे भायपनी विकासले निरंतर्ता पाउनी पर्छा यटवडा सडक्खन्डमा केई सरकारी लाचारी, केई इस्तानियकु कमजोरी रा केई सिमित ब्यवसाईकु दादागिरी का कारन बिस्तारमा अवरोध भायकु देखीन छा कांती लोगपत्पनी ठेकेदार रा सरकारी निकायकेई मनोमानी का कारन पूर्ण संचालनमा नायकु देखीन छा इतब बिकास मा देखेको अवरोध रा सरकारी निकायको अकर मन्ने ताको नमुना उदाहरन मात्र हो अज एस्ताई किसिम का बिकास को नाम मा धेरेई छेत्रमा बादा अर्चन हरू देखन साकिन छा बिकास मा बिविन्न बहानाबाजी गर्न खोजने लाई निती निर्मा ताले कड़ाई गरिदीने हो बने हरेक छेत्रमा बिकास ले निरंतरता पाउने मा दुई मत छाई न बिकास निर्मार मा अवरोध गर्ने अधिकार कस्ये लाई पनी छाई न रा गर्ने लाई संबंदित निकायले कारवाईरी को दायरामा छीटो भंदा छीटो ल्याउने परछा रा ल्याउस पनी आमरो आगरह एत्ती हो मिस्टर नियोज मा विशे उठान गरी सके पची तेसको निराकरन नबय सम्मा हामी निरंतर निगरानी गरी रहने छाओ सिमित बेक्तिले सिंगो और आस्ट्रलाईने विक्रित बनावना सकने तरफ तपाई हामी बेलाईमा सचे तुनू जरूरी छा यसता विक्रिती रोकना तपाई को पनी सक्रिय सहवागिता आवजेक छा तपाई को सुचना हमरो कारेकर्म को सुरोध बनना सक्छा तेसेले बिक्रिती, बिसंगती र ब्रस्टाचार संबंदी तपाई संगपनी कुने सुचना छन बनी, हामरो टेलीफोन नंबर 01-50-10-806 मां वा मोबाईल नंबर 980-11-60-35 दिन मां संपर्क करना सकनों ने छा अवस्त, मक्वानपूर संबाद दातार राज सापकोटा को स्वयगमा तयार मिशन्योज आजला एतिने बोली नया विशे का साथ उपस्ति दूने चाहूं, नमस्कार अवस्त, मक्वानपूर स्वयगमा तयार मिशन्योज चाहूं, नमस्कार